दोस्तों नमस्कार यह मार्ग दोशन फार सिविल सर्विसेज मैं अनुराग चोधरी दोस्तों आज की वीडियो में प्रस्तुत है समसामाई घटना चक्रद्वार परकासित भारती अर्थविवस्था सामाजी केवं आर्थिक विकास का सात्वा भाग इसके छे भाग हम पहले ही कर चुके हैं दोस्तों इस रिंखला के अन्य वीडियो के लिए आप इंडियन एकाणुमी प्रेलिस्ट में जाकर अन्य वीडियो को देख सकते हैं दोस्तों इसमें हम गरीबी रेखा से संबंधित और भुक्तान संतुलनाच से संबंधित विदेशी व्यापार से संबंधित प्रमुक प्रश्णों को देखेंगे तो आए शुरू करते हैं आज का वीडियो पहला प्रश्ण है निर्धंता का दुष्चक्र की अधारा किस से संबंधित है तो दोस्तों निर्धंता के दुष्चक्र की अधारा नक्स नामक बिद्वान यानी इनका पूरा नाम है रैगनर नक्स इनसे संबंधित है अगला प्रश्ण कथन कारण से है कथन है गरीबी रे कि नीचे लोगों को एक अभिग्यत समोह के रूप में मानने की आओ सकता है सही है इससे कारेकरम अभिकाडों को लच्छित करने में सहूलियत होगी तो A और R दोनों सही है और R A का सही अस्पश्टी करण भी है अगला प्रश्ट कथन कारण से है भारत में और अमीर और प्रूखा सोखा भोजन करते हैं तो दोनों ही कथन और कारण सही है और R A की सही व्याख्या करता है तो इसलिए इसका आप्सन A सही हो जाएगा अगला प्रश्ट देखते हैं दोस्तों जुलाई 2013 में योजना आयोक द्वारा जारी गरीवी के नवीनतम आकलन के अनुसार क् पारे में सरवाधिक गरीवी प्रस्ट तवाला राज 36 गड़ था अगला प्रश्ट है कथन कारण से संबंधित कथन है बिहार भारत का एक पिछड़ा राज है तो ये सही कथन है और कारण है यहां विकास के अस्तर में छेतरी भिनता मिलती है तो दोस्तों A और R दोनों सही है और R A की सही ब्याख्या नहीं करता है भारत में गरीवी की तीब्रता की माप के लिए सबसे उप्यूक्त मापक कौन सा है तो ये है बहु आयामी गरीवी सोचकांग अगला प्रश्ट है दोस्तों भारत में राश्टी और राज्यस्तर पर निर्धनता अनुमानों के ये एक केंद्री अभिकराण या नोडल एजेंसी था अगला प्रश्ट है कुछ हापसन है आपके दत्त समिती लकडवाला समिती चलयय समिती और चक्रवर्ती समित में से किस एक के आधार पर भारत में गरीवी रेखा का आकलन किया जाता है तो दोस्तों भारत में गरीवी रहे उनका नाम सुरेश तेंद्रुकर था तो तेंद्रुकर समिती ने भारत में गरीवी रेखा के नीचे की जनसंख्या का अनुपात कितना आकलित किया था तो ये 37.2 प्रश्ट इसका अनुपात तेंद्रुकर समिती ने भारत में गरीवी रेखा से नीचे की जनसंख्या का आकलित किया था अगला प्रशन है गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाली जनसंख्या के अनुमान के नाय मानक निर्धारित करने के लिए भारस सरकार ने एक समित गठित की थी निर्मला देश पांडे वी सिधार्थ सुरेश तेंदुलकर और प्रोफेशर जान अगला प्रशन जो है वो है गरीबी से संबंदित जो प्रशन है उनका अगला प्रशन है सही सुमेलित कौन है तो सरवाथिक गरीबी प्रतसत्ता वाले राज्यों में 36 गर जारखंड मडीपूर अरवडाचल प्रदेश बिहार और उसके बाद संपोण भारत का क्रम आता है दोस्तों आंध्र प्रदेश, गुजरात, केरल और पंजाब राज्यों में से किसमें गरीबी रेखा से नीचे निउन्तम प्रतिसत का योगदान है तो केरल में गरीबी रेखा से नीचे सबसे कम लोग रहते हैं भारत में गरीबी रेखा के नीचे रहते हैं तो 29 प्रतिसत और ओडिशा में भारत के 50 प्रचस से अधिक निर्धन इन चार राज्यों में ही निवास करते हैं अगला प्रशन है भारत में ग्रामीर छेत्र में गरीवी रेखा को निर्धारित करने के लिए प्रतिव्यक्ति कैलोरी ग्राहता की संस्तोति कितनी की गई है तो ग्रामीर छेत्रों में प्रतिव्यक्ति कैलोरी ग्राहता 2400 कैलोरी प्रतिव्यक्ति निर्धारित की गई है भारत में गरीवी को कैसे परिभासित किया गया है तो कैलोरी प्राप्ति या कैलोरी उपभोग से भारत में गरीवी को परिभासित किया गया है भारती यूजना आयोक के अंसार गरीबी रेखा के लिए सही क्या था तो ग्रामीर छेत्रों में प्रति ब्यक्ति रुपए 26 प्रति दिन और नगरी छेत्रों में 32 रुपए प्रति दिन अरजित करने वाले ब्यक्ति को गरीबी रेखा के नीचे नहीं माना जाएगा भारत में गरीबी अनुमानों का आधार क्या होता है तो परिवार का उपभोग बै जो है वो भारत में गरीबी अनुमानों का आधार है और गरीबी और बेरोजगारी के अनुमान भारत में किस पर आधारित हैं तो ये NSSO के परिवारों के उपभोग बै के सर्वे के आधार प क्या है तो ये है उबभोग आकड़ा और गरीवी रेखा से निकालने के लिए कौन सा प्रियोग में नहीं लाया जाता है तो साक्षर्ता को जबकि प्रतिव्यक्तिय वसता है भोजर में कैलोरी और हC-R को प्रियोग में लाया जाता है अगला प्रश्ण है परियाप्त प्रिध्धी सम्रिध्धी जो है ये जनसंख्या की उच्च प्रिधिदर बेरोजगारी और बढ़ती निवेशदर में से कौन निर्धर्णता के लिए उत्तरदाई नहीं है तो बढ़ती निवेशदर जो है वो जनसंख्या के लिए उत्तरदाई नहीं है अगला प्रश्ण है बिभेदी कृत ब्याज योजना का उद्देश रियायती रेड़ परदान करना था तो समाज के कमजोर बर्गों के लिए रियायती रेड़ उपलवद कराना बिभेदी कृत ब्याज योजना का उद्देश था सारुजनिक बितरन परलाडी का लच्छ क्या है तो गरीवों को खाद सुरक्षा उपलवद कराना जो है वो सारुजनिक बितरन परलाडी का रच्छ है दोस्तों राश्टी स्वास्थ वीमा योजना निपूर्टा विकास कारेकरम आम आदमी वीमा योजना और असंगठित स्रमिकों का सामाजिक सुरच्छा अधनियम 2008 में से एक सामाजिक संरक्षन का तरीका नहीं है तो निपूर्ता विकास कारेक्रम या कौसल विकास कारेक्रम ये सामाजिक संरक्षन का तरीका नहीं है अगला प्रशन है दीपक पारिक कमेटी दोस्तों दीपक पारेक कमेटी अन्नी चीजों के साथ साथ गठित की गई थी तो आउसन रशना के विकास और वित्तियन के लिए उपाय सुझाने के उद्देश से से दीपक पारेक कमेटी गठित की गई थी अगला प्रशन है कथन कारण से संबंधित है मध्य प्रदेश को भारत का इथियोपिया कहा जाता है कारण है उसके प्रमुख लच्छन अत्यधिक बाल मृतुदर और कुपोसण है तो सही उत्तर है दोस्तों ए और आर दोनों सही है और आर एकी सही ब्याख्या करता है अगला प्रशन है अत्यधिक कुपोसण के कारण भारत का इथियोपिया किसे कहा जाता है तो मध्य प्रदेश राज्य को भारत का इथियोपिया कहा जाता है अगला प्रशन देखते हैं IRDP, Trisim, NREP में से ग्रामीड भारत में गरीबी दूर करने के लिए योजना कौन सी है तो यह तीनों योजनाए जो हैं जो सभी तीनों योजनाए IRDP, Trisim और NREP ये ग्रामीड भारत में गरीबी दूर करने की योजनाए हैं गरीबी उन्मुलन का नारा कप दिया गया था तो छटवी पंचवर्शी योजना में दोस्तों गरीबी उन्मुलन का नारा दिया गया था सरकारी तोर पर परिवार नियोजन कारेकरम को सरोपर्थम किसने अपनाय था तो भारत ने सरकारी तोर पर परिवार नियोजन कारेकरम को अपनाय था भारत में परिवार नियोजन कारेकरम का प्रारम किया गया था वर्स 1952 में और गरीबी उपसमन पर दच्छेश की मंत अस्तरी सभा कहां हुई थी ये इसलामाबाद में हुई थी दोस्तों UNDP यानि United Nations Development Program के समर्थन से आक्सफोर्ड निर्धनता और मानो विकास नेत्रित द्वारा विक्सित बहु आयामी निर्धनता सूचकांक में कौन से आकड़े सम्मीलित किये जाते हैं तो ये हैं पारिवार अस्तर प्रसिक्षा स्वास्त संपति तथा सेवाओं से बंचन ये बहु आयामी निर्धनता सूचकांक में शामिल जो हैं वो तत्तो हैं अगला प्रशन है दोस्तों बैदेशिक छेत्र से संबंधित आयात निर्यात से देखते हैं पहला प्रशन कथन कारण से है कथन है आर सुल्क में कमी से अस्थाने उद्यमियों को विस्व बाजार का सामना करने के लिए प्रद्योकी का सुधार करने में सहायता मिलेगी तो ये भी सही है दोस्तों ए और आर दोनों सही है लेकिन आर एकी सही ब्याख्या नहीं करता है अगला प्रशन है माल के आयात के लिए विद में भारत से निर्यात अधिकतम किसका होता है तो इंजीनियरिंग उत्पाद का निर्यात सबसे अधिक होता है अगला प्रशन है दोस्तों भारत सरकार की नई विदेशी ब्यापार नियती कब प्रारम की गई थी तो एक अप्रेल 2015 से प्रारम की गई थी और इसकी जो भारत द्वारा सबसे अधिक विदेशी मुद्रब्य की जाती है पेट्रोलियम पदार्थों के आयत पर और हाल के बर्सों में देखा जाया है तो भारत में आयात की सबसे बड़ी मद कौन सी है ये पेट्रोलियम पदार्थ है दोस्तों हीरे के निर्यात से भारत को काफी अधिकाय होती है इसमें किसका योगदान है तो भिशेशग्यों की उपलब्धी जो आयातित हीरों की कटाई और पालिस करते हैं ताकि बाद में उनका निर्यात हो सके दोस्तों तिरूपूर तिरूपूर बिस्व के अनेक छेतरों में किसलिए प्रसिद्ध है ये वुने हुए बस्तरों के निर्यात के लिए तिरूपूर प्रसिद्ध है भारत में स्वतंत्र ब्यापार छेतरों की अस्थापना की गई है दोस्तों निर्यात उद्योगों के सरकार द्वारा प्रदान की जाती हैं उसे स्वतंत्र ब्यापार छेत्र कहा जाता है अगला प्रशन देखते हैं दोस्तों विशेश आर्थिक छेत्र नीती SEG Special Economic Zone की नीत कब घोसित की गई थी अप्रेल 2000 में एसिया का पर्थम निर्यात प्रसंस करणर छेत्र 1965 में कहां स्थापित किया गया था ये कांडला गुजरात में भारत का पर्थम निर्यात उप्योगी करणर छेत्र EPJ का स्रिचन कहां हुआ था कांडला में और देखिए मुंबई विसाखा पतनम और तिर्वनंद पुरम में से वह एक जगह जहां मुक्त ब्यापार छेत्र नहीं है तो तिर्वनंद पुरम में मुक्त ब्यापार छेत्र नहीं है जबकि कांडला मुंबई और विसाखा पतनम में मुक्त ब्यापार छेत्र अस्थापित किया गया बडोद्रा किसके लिए प्रसिद्ध है पटोला सिल्क के लिए बडोद्रा प्रसिद्ध है अगला प्रशन है दोस्तों नीजी छेत्र का पर्थम निर्यात प्रक्रिया छेत्र कहां स्थापित किया गया ये सूरत में विशेश आर्थिक छेत्र यानी S.E.Z. अधनियम का उद्धेश से क्या थे तो असनरशना और सुविधाओं का विखास विदेशी शुरोतों से निवेश को प्रोशाहन करना 2006 में प्रभावी हुए सेज एक्ट 2005 के उद्धेश थे सेज यानी विशेश आर्थिक छेत्र का उद्धेश से क्या नहीं है विदेशी निवेश को हत तो तसाहित करना ये इसका उद्धेश से नहीं है अगला प्रशन है दोस्तों वर्स 1950 में अंतराश्टी निर्यात में भारत का योगदान 1.85 प्रशन था लेकिन आज यह कितना है तो दोस्तों यह आज दो प्रशन के आसपास है अंतराश्टी व्यापार में अधिक्तम हिस् निर्का की है और देखिए भारत में सबसे अधिक सीधा विदेशी निवेज किस छेतर में आकरसित होता है तो यह सेवा छेतर में है अगला प्रशन है दोस्तों आयल पूल खाते की समापती किस से प्रभावित हुई थी कब तो 1 अप्रेल 2002 से आयल पूल खाते की समापती प पहे जा जाता है संयुकतर अरब अमीरात में 50 प्रस्त से अधिक भारत का आयात कहां से आता है ये ACI देशों से आता है और दोस्तों ये सब करेंट के मुद्दे हैं लेकिन ये अभी प्रासंगिक हैं भारत का सबसे बड़ा ब्यापारिक साजेदार ये USA है और भारत का अधिक विदेशी ब्यापार ये USA के साथ होता है और वर्तमान समय में कुल अंतराश्टी ब्यापार में भारत का सबसे बड़ा ब्यापारिक साजेदार ये आपका संयुकतर राज्य अमेरिका है अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न है विस्व में लंबे रेश आज्य ब्यापार निगम तथा भारति खादे निगम ये भारत के आयात निर्यात को प्रभावित करने वाले प्रमुख भारती संगठन है भारत में निर्यात आयात यानि एक जिम बैंक का गठन कब हुआ था वर्स 1982 में ECGC किस्से संबंधित है निर्यात वित्तियन और बी बीमा प्रदान कौन करता है तो Export Credit and Guarantee Corporation यानि ECGC निर्यात कों की वित्तियन जोकियों और बीमा प्रदान करता है दोस्तों बिदेश वियापार का संबर्धन कौन करता है तो ECGC, MMTC और STC जो है ये विदेशी वियापार का संबर्धन करता है भारत में फेमा के संबंध में सही कथन क्या है तो दोस्तों फेरा को फारेन एक्चेंज रेगुलेटिंग एक्ट को 31 माई 2002 तक को दो वर्स के लिए निश्चित कालिक संसेट खंड दिया गया था ताकि प्रवर्तन निदेसाले अनिडित विशेयों की जाजबर्ताल पूरी कर ले अगला प्रशन है स्वतंत व्यापार उस नीत को बताती है जहां पर प्रसुल्क अनुपस्थित होता है अगला प्रशन कथन काराण से है मुद्रा का ओमुल्यन निर्यात को बढ़ावा दे सकता है सही है और ओमुल्यन से अंतराष्टी वाजार में घरेलो उत्पादों का मुल्य गिर जाता है तो ये भी सही है दोस्तों ए और आर दोनों सही है और आर एकी सही व्याख्या करता है अगला प्रशन है कभी कभी समाचारों में दिखने वाले पद आयात आवराण यानि इंपोर्ट कबर का अर्थ क्या होता है दोस्तों ये उन महीनों की संख्या को बताता है जितने महीनों के आयात का भुकतान देश के अंतराष्टी रिजवर बैंक द्वारा किया जा सकता है अगला प्रशन है दोस्तों कथन कारण से कथन है एक जिम नीत उधारवादी और बाजार परक है और भूमंडली व्यापार के प्रतिकूल अनुकूल है कारण है कि गैट जनरल एग्रिमेंट अन ट्रेड अन टेरफ ने अर्थव्योस्था के उधारी करण में एक महतोपोण भूमिका निभाई है तो दोस्तों ए और आर दोनों सही हैं लेकिन आर एका सही असपश्टी करण नहीं है अब आई ये देखते हैं सही सुमेलन करना है भार से निर्यात की वस्तुएं और कहां जाती है तो लोह औयसक जापान में चमड़े का सामान रूस चाय यूके यानि उनाटेट किंग्डम और सूती कपड़ा USA को निर्यात किया जाता है अगला प्रश्ण देखते हैं अगला प्रश्ण है दोस्तों इंडिया ब्रांड इक्विटी फंड तो देखे बहुत ही महतपूर्ण प्रश्ण है कभी भी अर्थविवस्था में पूछ सकता है इंडिया ब्रांड इक्विटी फंड की अस्थापना कभ हुई थी 1996 में और देखते हैं वह देश भारती कपड़े का सबसे बड़ा आयातक देश कौन सा है संयुक्तराज अमेरिका है कल्चर मोती दोस्तों कल्चर पर्ल जो होता है इसका उत्पादन महतपूर कुटी रुद्योग है कहां का तो ये जापान का भारती चमड़े का निर्यात सबस क्या कहे जाते हैं तो ये इस्टार व्यापार ग्रेह के रूप में इनको अलग से इस्टार रेट दिया जाता है अगला प्रशन है अद्रेश से निर्यात का अर्थ क्या होता है दोस्तों सेवाओं का निर्यात जो है उसे अद्रेश से निर्यात की मदों के अंतरगत सामिल क एंट्री पोर्ट व्यापार से क्या तात्पर है? निर्यात के लिए आयात की गई वस्तुवा से संबंधित एंट्री पोर्ट व्यापार होता है। अगला प्रश्ण है सन 2000 में नाथुला दर्रा जिन्दो देशों के विश सीमा पार व्यापार के लिए पुनह खुला था वो कौन से हैं तो ये नाथुला दर्रा भारत और चेन के बीच हैं आयात की प्रक्रिया किस से आरंभ होती है तो इंडेंट से प्रारंभ होती है आयात क प्रक्रिया साख पत्र किससे दिया जाता है दोस्तों एक आयात करता द्वारा निर्यात करता हो दिया जाता है साख पत्र duty drawback का क्या आसा है निर्यातकों को आयात सुलकी वापसी duty drawback का आसा है और बाड़िज विभाग की द्रेर्ग कालीं द्रिष्ट में भारत को विस्व व्यापार में एक मुख्य प्रतिभागी बनाना है 2020 तक बंद अर्थविवस्था या closed economy का संबंध किस्से है तो न तो निर् अगला प्रस्ण देखते हैं भुक्तान संतुलन भुक्तान संतुलन से संबंधित तो भुक्तान संतुलन सब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है आयात और निर्यात के संबंध में देश का भुक्तान संतुलन वेवस्थित अभिलेख होता है तो किसी निर्धारिस समय के दोरान सामानता एक वर्ष में किसी देश का समस्त आयात और निर्यात का लेंदेन भुकतान संतुलन से समबंधित होता है भुकतान संतुलन को किस प्रकार परिभासित किया जा सकता है एक देश के निवासिगण और सेश विष्व के बीच आर्थिक कारियों का पूरा विवरा भुकतान संतुलन कहलाता है दोस्तों भुक्तान संतुलन में क्या चीज़े नहींत होती हैं तो द्रिस्य व्यापार अद्रिस्य व्यापार और रिड भुक्तान संतुलन में नहींत होते हैं भुखतान संतुलन के संतर में चालू खाता बनता है व्यापार संतुलन और अद्रिस संतुलन से चालू खाता बनता है दोस्तों बिदेशी व्यापार का भुखतान किस से संबंदित है ये भुखतान संतुलन से संबंदित है व्यापार संतुलन में क्या सामिल होता है तो माल या वस्तुवें ब्यापार संतुलन में सामिल होती है अगला प्रशन है दोस्तों नई एकल European मुद्रा का नाम क्या है तो उस मुद्रा का नाम है यूरो मुद्रा यूरो डालर क्या होता है संयुक्त राज अमेरिका की परिशंगी सरकार द्वारा जारी एक विशेश मुद्रा जिसका उपयोग केवल यूरोप में होता है इसे यूरो डालर कहा जाता है यूरो को अपनी मुद्रा के रूप में किसे नहीं स्विकार किया है ब्रीटेन, डेनमार्क और स्वीडन ने नई मुद्रा यूरो आरम की गई थी तो वर्स 1999 में यूरो किसकी राष्ट्री मुद्रा है तो दोस्तों यूरो यूरोपी संग के 19 राज्यों की राष्ट्री मुद्रा है अगला प्रश्न है आर्थिक उदारीकरान नीति का एक महतपूर्ण लच्छे है भारत रुपय के लिए पूण परिवर्तनीता प्राप्त करेगा और इसका समर्थन किया जा रहा है क्योंकि यह भारत में विदेशी पूजी के परवाह को अधिक आकरसित करेगी रुपय की परिवर्तनीता का क्या आसे है तो दोस्तों रुपय का अन्यप्रमुख मुद्राओं और अन्यप्रमुख मुद्राओं को रुपय के रुप में मुक्त रुप में परिवर्तनीता से सम्बंधित होती है बरतमान में रुपय की परिवर्तन सील्था का अर्थ क्या है तो इस रुपया सभी प्रकार के चालू बेओहारों के लिए भी देशी मुद्रा में परिवर्दनी है ये रुपय की परिवर्दन सीलता का आसर है अगला प्रशन है चालू खाते में रुपय की पूर्ड परिवर्दनीता को घोसित किया गया था 1994 से रुपय की पूर्ड बीनिमेता का क्या अभिप्राय होता है तो दोस्तों अन्य अंतराष्टी मुद्राओं के साथ इसका मुक्त प्रवाह और देश के भीतर और बाहर किसी निर्धारित अस्थान पर किसी अन्य राष्ट्री अंतराष्टी मुद्रा के साथ इसका सीधा आदान प्रदान रुपय की पूर्ड बीनिमेता कहलाती है भारती रुपया पूर्ट परिवर्तनी है तो भुक्तान से इसके चालू लेखा माल के संबंध में भारती रुपय को परिवर्तनी बनाये गया तो चालू खाते में अगस्त 1994 से भारती रुपय को परिवर्तनी बनाये गया तारापोर समिति का संबंध किस से है दोस्तों पूर्ण पूजी लेखा सम परिवर्तनीता से तारापोर रिपोर्ट जो है तारापोर कमेठी संबंधित थी भारती रुपए की पूर्ण परिवर्तनीता के प्रश्ण का परिछण किस समिति के द्वारा किया गया था ये अंतराष्टी व्यापार में प्रियुक्त मुद्राओं की तुलना में देश की मुद्रा का मुल्य घट जाना ये मुद्रा आव मुल्यन कहलाता है भारत में रुपए का आव मुल्यन पहली बार कप किया गया था? उनी सो उन्चास में और चालू खाते के घाटे के घटाने में सहायक सावित क्या हो सकता है? घरेलो मुद्रा का आव मुल्यन और उन उप्यूक्त नीतियों को लागू करना जिससे देश में अधिक FDI तथा FIIS से अधिक नीधि आए मुद्रा के अव मुल्यन का क्या प्रभाव है? दोस्तों देश में निर्यातों का बढ़ना और आयातों का घटना ये मुद्रा अव मुल्यन का प्रभाव है जब कोई देश अपनी मुद्रा का ओमुल्यन करता है तो इसका क्या प्रभाव पड़ता है आयात महंगे और निर्यात सस्ते हो जाते हैं एक देश द्वारा अपनी मुद्रा के ओमुल्यन का सहारा लेता है व्यापार से इसको ठीक करने के लिए एक देश मुद्रा के ओमुल्यन का सहारा लेता है अगला प्रश्ण कथन कारण से संबंधित है कथन है मुद्रा का अवमुल्यान यां डिवैल्वेशन निर्यातों को बढ़ाने के लिए किया जाता है और कारण है विदेशी व्यापार में घरेलू वस्तुएं सस्ती हो जाती है तो A और R दोनों सही है और R A की सही ब्याख्या करता है अगला प्रश्ण है वह विदेशी मुद्रा जिसका प्रवाह भारती संदर में अधिक उडन सील कहा जा सकता है तो ये अनिवासी भारती जमाएं और विदेशी पोर्टफोलियो निवेश जो होता है ये उडन सील कहा जाता है ऐसी मुद्रा को अगला प्रश्ण है भारती रुपए की पूजी गतलेखा परिवर्त नीता यानि Capital Account Convertibility का अर्थ क्या होता है तो बित्ती परिसंपतियों के व्यापार के प्रियोजन से भारती रुपए का किसी भी प्रमुख मुद्रा में बिर्मे किया जा सकता है ये पूजी गतलेखा परिवर्त नीता का आसे होता है अगला प्रश्ण देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्ण है हवाला संब्योहार उन भुक्तानों से संबंधित होता है जो सरकारी माध्यम से गुजरे बिना विदेशी मुद्रा के बदले रुपए और रुपए के बदले विदेशी मुद्रा प्राप्त किये जाते हैं अगला प्रश्ण है जुलाई 1991 में मुद्रा का ओमुल्यन कब कितना किया गया था तो 20% और भारती रुपए का दो बार ओमुल्यन किया गया वित्ती वर्स कब तो वित्ती वर्स 1991 में भारती मुद्रा का दो बार ओमुल्यन किया गया था दोस्तों विदेशी बिन्में प्रवंधन अधिनियम यानि फारं एक्षेंट एक्षेंज मैनेज्मेंट एक्ट जो है ये कब प्रभावी हुआ था फेमा, तो दोस्तों फेमा वर्स 2000 से प्रभावी हुआ था और फेमा यानि विदेशी बिन में प्रवंधन अधिनियम का अंतिमरोग से कब लागू किया गया था वर्स 2002 से लागू किया गया था और भारस सरकार ने EF, ERA यानि फेरा को किस से प्रतिस्थापित किया था तो फेमा से प्रतिस्थापित किया था भार सरकार ने फेरा को मुद्रा के अवमुल्यन का प्रभाव क्या होता है तो देश में मुद्रा अवस्भीती का नय होना मुद्रा अवमुल्यन का प्रभाव है ब्यापार चक्र का विशुद्ध मौद्रिक सिधान्त किसके द्वारा प्रित्पादित किया गया था अर्थ सास्त्री हाट्रे के द्वारा ब्यापार चक्र का विशुद्ध मौलिक सिधान्त प्रस्तुत किया गया था e-beach किस से संबंधित है सरकारी सेवाओं की पहुँच के लिए एकल द्वार प्लेटफार्म e-beach से संबंधित है e-beach या e-commerce का क्या अर्थ होता है तो internet और mobile के द्वारा जो banking होती है या जो व्यापार होता है उसे e-beach कहा जाता है भारत की सबसे बड़ी e-commerce company है तो Amazon है सुपर 301 क्या है दोस्तों अमेरिकी व्यापार और प्रतिसपरधाध नियम 1998 की वह धारा जिसके तहत अमेरिका द्वारा किसी भी देश के विरुद आर्थिक कारवाई के लिए जो है वो की जाती है इसे सुपर 301 कहा जाता है तो दोस्तों ये था आज का वीडियो इसमें आपने देखा समसामाई घटना चक्रद्वारा प्रकासित भारती अर्थविवस्था अर्थात सामाजी के वं आर्थि विकास का भाग साथ वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताएगा वीडियो को ला प्रक्दर्शन फार्ट सिविल सेर्विस को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों नमस्कार